नमस्कार गोरखपुर न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूँ सुनै पांडे ख़वरों के विस्तार में जाएंगे लेकिन विस्तार में जाने से पहले नजर डालेते हैं आज की प्रमुक सुर्खियों पे गोरखपुर में टूटा 29 सालों का रिकार्ड भुवा भतीजे के गठ जोड से जीती सपा प्रवी निशाद भाजपा के उपेंद शुक्रा को 21,961 वोटों से दी शिकास लोगसभा उप्चुनाओं में कुल दस उम्मिद्वारों ने लगाया था दम पुल मिला कर 9,33,792 मत परे थे भाजपा की हार पर सीयम योगी आदित नाथ ने कहा कि भाजपा के अती आत्म विश्वास और विरोधियों की बेमेल गठ जोर से हुई है हार भाजपा ने खोई लगभग तीन दशक पुरानी सीट सपाईयों का चेहरा खिला जीत की खुशी में जूमे सपाई भी एक दूसरे को जीत की बढ़ाई कड़ी सुरक्षा वेवस्था के साथ वीज़ी प्रत्यासी को जिला प्रसासन ने नौ निर्वाचित सांसत को घर के लिए किया रवाना और डीम ने सपाईयों के आपरोश का किया समन औन स्पॉर्ट लिखित स्विक्रिती देकर सपाईयों को मतगरना स्था तक जाने की दी अनुमती अब ख़वरें विस्तार से गोरखपुर में अप्रत्यासित रूप से सपा के उमिद्वार प्रमीर निशाद ने अपनी जीत दर्ज कराई है प्रमीर निशाद ने भाजपा के उमिद्वार उपेंद दत्शुक्ल को 21,961 मतों से हरा कर 29 सालों पुराना गोरखपुर का रिकार्ड तोड़ा है सुभा मतों की गणना लगबग 8 बजे से शुरू हो गई सपा प्रत्यासी प्रमीर निशाद ने दूसरे राउंड से लगातार बढ़त बनाये हुए थे और अंतिम राउंड तक ये सिलसला जारी रहा इसके साथ ही जीत का सहरा प्रमीर के माथे पर बद ही गया आपको बताते चलें कि सपा ने जहां एक और बसपा से समर्तन हासिल किया था वहीं निशाद पार्टी, डॉक्टर अयूब की पीस पार्टी और अन्न संगठनों का गठ जोड सपा को मजबूत बनाया वहीं दूसरी और भाजपा के उपेंद दत शुकल कई जन सभाओं में जिसमें स्वैम, सीयम, योगी आदित नादबी उपस्थि थे, करने के बाद भी हार गए भाजपा की चुनावी रैलिया सपा के गठ जोड की राजनीती के आगे दम तोड़ दी इस एतिहासिक जीत से जहां एक और सपाईयों में जोस है वहीं भाजपा के खेमे में उदासी का माहौल बना हुआ है इस एतिहासिक जीत पर सपा के विज़ई प्रत्यासी प्रवीर निशाद ने गोरपु नियूस से एक विसेस बाचीत के दौरान कहा गोरपूर लोगसभा उप्चुनाव में कुल दस उमीदवारों ने अपने भाग की आजमाईश की थी जिसके क्रमवार विबरण हमारे गोरपूर नियूज चैनल पर मौजूद है जिसमें भाजपा के उमीदवार उपेंदत शुक्ल ने कुल 4,34,476 मत प्राप्त किये सपा उमीदवार प्रमीर निशाद ने कुल 4,56,437 मत प्राप्त किये वहीं कॉंग्रेस की डॉक्टर सुरिता करीम ने 18,844 मत मिले ऐसे ही चारपाई चुनाव चिन से अवधेश निशाद ने कुल 2,825 वोट पाए वहीं कैमरा निशान से गीरीस पांडे को कुल 1,666 मत प्राप्त हुए इसी क्रम में बैटरी टार्च वाले नरेंद्र कुमार महंथा को कुल 1,717 मत प्राप्त हुए वहीं कप प्लेट के साथ मालती देवी ने 2,421 वोट बट औरे वहीं सिलाई मसीन के साथ उतरे चुनाओ में राधे शाम सेहरा ने कुल मिला कर 2,003 मत प्राप्त किये एर कंडिसन चुनाओ चिन्न के साथ विजय कुमार राय को कुल 1,1818 मत मिले इसी क्रम में गुबारा लिये स्रवन कुमार निशाद को कुल 3,52 मतों से ही संतुष्ठोना पड़ा आपको बताते चलें कि इस मतदान में नोटा का प्रियोग कुल 8,321 लोगों ने किया है इस लोग सभा उप चुनाओ में कुल मिला कर 9,33,792 मत पड़े चुनाओ पड़ाम की घोषना करते हुए जिला अधिकारी, जिला निर्वाचन अधिकारी, राजीव रौतेला ने कहा अधिकारी, amura doकking ते अधिकारी ने के बूटा हुग ही हुग है पई लगाओ, अविड़ आना झाला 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 झाला, झाल झाल झाला झाला झाल इन लग लाकली, तो यह झेक्न है लोग झाला झाली आप जातीस वाइब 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 हो एक वाइब वाइब निकल ने खाहु है ठीक आट बजे हम लोग यहाँ पर खड़े हुए हैं वानेच संकाई के सब में और ठीक आट बजे हम लोग पोस्टल बैलेट की गिंती शुरू करेंगे इसके साथ ही जो हमारे स्ट्रॉंग रूम से हैं सभी असेंबली कॉंस्टिफिंसीज के उनकी भी अब सीलिंग खोलने की करवाई की जा रही है और जैसी पोस्टल बैलेट की गिंती आरम हो जाएगी उसके तुरूंत बाद सभी एसीज में कंट्रॉल यूमिट की गिंती भी आरम हो जाएगी आपको यह बता दे कि हमारे यहां पर लगभग चार सो से लेकर चार सो असी बूट्स तक हर असेंबली कॉंस्टिफिंसी में और हर एसी में चौदा टेबिल्स गिंती की वेवस्था है तो पहले राउंड में चौदा चौदा करके सतर इसके कंट्रॉल यूनिट्स हमारे फर्स राउंड नाएगे जब उनके गिंती समापत हो जाएगी उसके बश्चार पर सेकंड राउंडी कॉंस्टिफिंसी में तीस राउंड से लेकर 35 राउंड तक चलेंगे और उसके बाद जो प्तेक असेमली में एक-एक बीवी पैट उसको हम लोग रेंडमली सेलेक्ट करेंगे लॉट्री के माद्धियम से और जिस भी बूत का नंबर आएगा उसमें बीवी पैट की तो परचिया है उसकी गिंती की जाएगी जब ये बीवी पैट की गिंती पूरी हो जाएगी और हमारा सारा टैबूलेशन पूरा हो जाएगा उसके बाद आप्जरवर्स के साथ विचारी मर्शन हो ऐसा है उनकी सहमती पर एलेक्शन कमिशन से बाच चेथ हो और उसके बाद रवाचल परड़नाम की पूर्शन हो जाएगी तीस राउंड की काउंटिंग में वाच्छे घंटे का समय लगना तीस बैटिस राउंड है वो लगना सामाने बाद है और उसके बाद लगवाद एक घंट कि बैट की परचे घंटे में लगए रहा है कि जल्दी करें लेकिन जनता के अलब संसय बना हुगा अभी एवियम को लेकर जो मतलान परचिशत जो बढ़ रहा है लगातार बढ़ती जा रहा है कभी 43 परसेंट से लेगा है इसके इसको देखते हैं जनता के बीट में एक संसय बना रहा जीत तो आप रहे हुग हो बट लेकिन कहीं मसीनों के जारा गरबड़ी करके फिर जमना जी वाला हाल ना कर दे जाए जो इतियास को दोरान ना दिया इसके लिए क्या आप लोग को एकस्ता तैयारी की अब एक चाहिए है और आपको अधिय को आप कह रहा है कि जीत रहे हैं यह जंता हमको आसास पर रहे हैं लेकिन इव्यम में कूछगवरी ना हो इसके लिए इनके दिल में कहीं कहीं संसय बना हुआ है, दिमाख में संसय बना हुआ है, इसकी लगातार जो मद्दान परस्थ घट रहा है, इसको बढ़ रहा है, इसको बजेक तेल देंगे। इसको बजेक तेल देंगे। संसूचित करने के शिवाए, संसूचित ना करेगा। जो कोई बसके लोगा के लो भाएट वा? जावाव जाव जावा जावा जावाब वकारी मेरे जढ़ अबवाब। जढ़ लेक सिंवान कि तर्दों लेवाल झाल झाल बीज़ड़ लेक सिंवान भाफी सिंवाब। यो यो जजब लेशा तर्दों जढ़ लेकर रिजब मेड़र रिज़गर लेकर घू हो अऔर कि अधिक आठ बजे निर्वाचनायव के निर्देशों के रूप जो आरो टेबिल है यहां वाने संकाय में इसमें पोस्टर बैलेट्स की गिंती शुरू हो गई है जो हमारी पांचों अन्य असेंब्ली कॉंस्टिट्वेंसी हैं वहां सभी में अब्जरवर्स और कैंडिडेट्स अत्वान के पतिनिद्यू की उपस्तिती में इस टॉंग लूम खोल दिये गए है लगबग सभी जगे पहले राउंड की गिंती हो गई है और यह गिंती अब जब तक चलेगी जब तक किसी भी असेंब्ली कॉंस्टिट्वेंसी के सारे के सारे कंट्रोल यूनिट्स ना गिल लिये जाएंगे तो उसके बाद फिर हर असेंब्ली कॉंस्टिट्वेंसी में एक-एक वीवी पैट का रेंडम सेलेक्शन होगा लॉट्री से और उस वीवी पर बाद गंट्रोल यूनिट्स की हो जाएगी, फिर वीवी प्रैट की परचों की गिंती हो जाएगी, तेब ये गिंती पूरी हो जाएगी, उसके बाद फिर आब्जरवर्स के साथ विचार्यों मश करके, उनकी सेमत्ती के साथ, फिर एलेक्षन कमिश्चर पर इंडिया से करके उसके और निर्वाचन के पर आपस यालिए एक से फांच, जिस अब सफ में गया है, इक से फांच, एबर नुम्बर एक से आपन, बेड़ जए, जया है, अरे पहीडि़े प्रैट से सिखें किताँ मा लिखेंगे, है कर ना अभी भूर्थ लास करमचारी जहाए मसीन ले किया है बिले राउंद की है है करें फ़ कर अजब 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 एमवार टुट अजदिए और भूदा समय है लग आप और जो और ग्ट को या भर जो कर आद। कर दो या जब चिंग जब च्टें को लगंवार को या वे क्वे梳 बाच ग। कर்कूल कर्घड़ तक नुण कर्छो अपैस के वे सुब जुछ जुछ कर्णड़ जुछ जुछ अग जुछ कर्ण़ किसी भी चक्र की करना का प्रणाम यह आरप की दोरा प्रिज़ा जाता है तो इसका परिक्षन यहां पर आरोगी टेबल पर होता है और जो दो हुमारे अब्जर्वर्स है वो अपनी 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 कॉंचिक्वेंसिस का नाकिवर कंपूटराइस्ट है तरकि मैनुवर जो करन लगकशन करते हैं जो प्रिक्षर के ऊथरा शेखर जो चक्र करते हैं जो उस देर पहले हम लोग करच चुके हैं इसमें मैं आपको पने पता दूंब ब्लाउद स्पीकर से ववा था आपके वा सामने पता दे वा यह इस ने प्रफम चक्र की गर्णा में पूरी पार्लेमें इसमें से आजपा की कैंडिडेट को 15,570, समधवादी पार्टी की कैंडिडेट को 13,911, इंडियर नेशनल कॉंग्रेस केंडिडेट को 547, इंडिपेंडेंट अवधेज निशात को 76, इंडिपेंडेंट गिरीशनायर पांडे, जो एक रेइस्टार काटी से एंडिपेंडेंट नहीं है, गिरीशनायर पांडे जी को 16, दिरिन्द कुमार में इन्तार को 56, बालती देवी को 108, अर्देश शाम सेहरा को 83, इजेकुमार सबसे कम संख्या हमारी सेजल्गां में है जहां पर इस राउन होने हैं तो सबसे कम संख्या हमारी सेजल्गां में है सबसे करना है वह अब आठवे दसवे राउंड पर है और उसमें अब्जर्वर्स के दसकतना हो जाएं तब तक आपके सामने या एलेक्शन कमिशन और इंडिया को हम लोग को रिपोर्ट नहीं देशते हैं बहुत शीगर दूसरे तीसरे हमारे पास तयार हैं और उसमें अब् जिसमें अभी तक को लेकू नहीं तक नहीं पर दियो हैं जिसमें बीज़ेपी के उम्मीदवार को 29,194, समाजवादी प्रट्टी के उम्मीदवार को 29,218, Congress के उम्मीदवार को 1,018, अब्धेश निशाद को 158, गिरीश नाराय पांडे को 103, नरियन कुमार महंता को 99, मालती देवी को 196, रादेशाम सेहरा को 166, विजे कुमार राय को 134, सरवन कुमार निशाद को 248, नोटा को 634, तो यह सेकंड राउंड के एंड तक का है, और थर्ड राउंड अभी मेरे पा कुछी मेंटों में साइन होके अफजरवर के पास जाने वाला है, आपके बीच में दुबारा सेहरा, इसमें अब तक कुल 92,686 मत पड़े हैं, जिसमें भारते जनता पार्टी को के कैंडिडेट को 43,456, समाजबादी पार्टी के कैंडिडेट को 44,989, कांग्रेस के कैंडि किरिश निशाद को 218, किरिश नाराने पांजे को 160, नरेन कुमार मेंथा को 188, मालती देवी को 289, रादेशाम सेहरा को 234, विजे कुमार राय को 186, सरवन कुमार निशाद को 354, और नोटा को अभी तक 950, ये तीन राउंड तक का जो प्रगामी योग है, क्युमुनिटि अभी तक कुल प्राप्दमत एक लाख 22,546, जिसमें भाजपा को के कैंडिडेट को 56,945, समाजबादी पार्टी के कैंडिडेट को 69,907, कॉंग्रेस को 2386, अभधेश निशाद को 310, गिरीश नरायन पांडे को 207, निरेन कुमार महंत्रा को 208, मालती देवी को 351, रादेशाम सेहरा को 298, विजे कुमार राय को 246, सरवन कुमार निशाद को 464, और नोटा में 1224, कुल 1,222,546, पांचवे चक्र का आने वाला है, फिर आपकी बीच में आए, संसरिय सीट का मदगरना का पांचवे चक्र तक का सभी असेम्ली कंस्टिट्वेंसी का प्रणा मेरे पास आ लिया है, और इसमें अब इस्तिती इस प्रकार है, पांचवे राउंड के गिंती के एंड में, पाचवे राउंड में वी सफ़ा है, कुल वोट्स पोल्ड एक लाग के क्यावन हजार पांचवे सेतालिस, जिसमें भाचवा की कैंडिडेट को सतर हजार तीन सु सतर, समाजवादी पार्टी की कैंडिडेट को चाहतर हजार सततर, कॉंग्रेस को 3084, अबधेश निशाद को 393, घिरिज नरायट पंडे को 272, निरेन कुमार मेहंता को 266, मालती देवी को 445, रादेशाम सेरा को 357, विजे कुमार राय को 297, सरवन कुमार निशाद को 566, और नोटा में 1473, कुल वोट पोल, 151547, डिफरेंस सर्थ, 70370, इसको माइनस करता है, इसको माईनस करता है, डियम सर, वाइट तेकि तो मज ताइम सर्थ, रोल, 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 जिकी सूशना मेरे पास आ गई है, अब इन तक कुल पोल वोट, 18333, समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट को 89,950 कॉंग्रेस को 3,746 अफदेश निशाद को 499 गिरीश नारायन पांडे को 324 नरेन कुमार मेहनता को 298 मालती देवी को 518 रादेशाम सहरा को 436 विजे कुमार राय को 356 सरवन कुमार निशाद को 686 नोटा में 1779 कुल वोट पोल एक लाग 81,363 ये छटे राउंटों की फिगर है? सर वाजबा का 82,811 और समाजबादी पार्टी का 89,950 कॉंग्रेस को 4325 पाँच हयार 156 अरदेश निशाद को 544 प्रीश नारे पांडे को 373 नर्यन कुमार मेहनता को 330 मालती देवी को 579 पादेशाम सेहरा को 497 विजे कुमार राय को 415 सरवन कुमार इशाद को 769 नोटा में 1,992 कुल वोट्स गिंती जिनकी की गई है साथ में चक्र के अंतक 2,10,650 एक बार फिर्ट तो सर बता देएंगे सिर्फ बीजेपी और स्की का? बीजेपी का है 95,690 और समाजवादी पार्टी का है 10,5,166 अब आठवे राउंड का इसमें अभी तक कुल वोट्पोल्ड 2,49,323 जिसमें भाजपा के हैं 1,88,829 समाजवादी पार्टी के हैं 1,19,427 कॉंग्रेस के हैं 1,953 अभदेश निशाद के 605 गरीश नाय पांडे के 418 महिंद कुमार महिंता के 366 माल्ती देवी के 642 रादेशाम सेरा के 571 विजे कुमार राय के 466 सर्वन कुमार निशाद के 847 नोटा में 209 कुल वोट्पोल 2,49,323 इसमें भाजपा को के कैंडिडेट को 5,442 मत मिले हैं अभदेश निशाद को 702 गरीश नाय पांडे को 465 गरीश नाय पांडे को 366 माल्ती देवी को 716 रादेशाम सेरा को 611 विजे कुमार राय को 516 सर्वन कुमार निशाद को 948 और नोटा में 2468 राद बोड़ के पार रिपीट कर दिया नोवर मैं आपको हुखे कैंडिडेट सेथा हूं जो भाजपा की कैंडिडेट है उनको 1,020,917 मत मिले है 9 चक्र के अंटक और जो समाजवाजी पार्टी कैंडिडेट है उनको 1,35,556 तोतल कितने उनसे स्वे राउंड का जो परिणाम है उसके अनुसार उपेंद्र दच शुक्ल जी को एक लाख तैस अजार तीन सो तैस मते मिली है प्रवीन कुमार निशाद जी को एक लाख उन्चास अजार तीन सो बार दोक्तर सुराइता करीम वन लाख फॉर्टेन थाउजड त्रीन फ्रीन थेल्ट तोल पोत है दून नाइन शिक्स वन नाइन वन 296191 191 श्री उपेंद्र दच्शुक्ल जी को 1,333,33 श्री प्रवीन कुमार निशाद जी को 1,49312 डॉक्टर सुरहिता करीम 312, सर डॉक्टर सुरहिता करीम 6,058 और अवधेश निशाद 789 गिरीश नरायन पांडे 512 इसकी इसकी कॉपी भी आपको दे दी जाएगी 296191 296192 2710 बारवे राउंड जी गंड़ा हो गई है गुल जो मते आप तक गिनी गई है वो उसकी संख्या है 3,62,615 इसमें से भाजपा के उपेंद्रदर्श शुक्ल जी को 1,65,487 प्रवीन कुमार निशाद जी को 1,80,155 डॉक्टर सुरहिता करीम कॉंग्रेस के 7,804 मते अवधेश निशाद 909 मत इरीश नरायन पांडे 635 मते इसी तरह से बाकी लोगों के भी एक बार रिपीट करें जी तोटल जो मतें 12 राउंड तक गिनी गई है उसकी संख्या 3,62,615 है भाजपा के उपेंद्र दच शुक्ल जी को 1,65,487 मते अब तक प्राफ्थ हुई है प्रवीन कुमार निशाद सफ़ा के 1,80,155 मते प्राफ्थ हुई है डॉक्टर सुरहिता करीम कॉंग्रेस के 7,804 मते प्राफ्थ हुई है नोटा अब तक कुल 3,325 13 राउंड की गंड़ा के बाद पुल पड़े मतों की संख्या है 3,92,995 इसमें भाजपा के उपेंद्र दच शुक्ल जी को 1,89,823 मते प्राफ्थ हुई है गवीन कुमार निशाद सफ़ा के 1,94,760 मते प्राफ्थ हुई है कॉंग्रेस के डॉक्टर सुरहिता करीम को 8,566 मते प्राफ्थ हुई है मोटा कुल 3,587 1,92,860 प्रवीन कुमार निशाद को 2,12,071 2,12,071 2,12,061 2,12,061 कॉंग्रेस के डॉक्टर सुरहिता करीम को है 9,261 3,860 प्राफ्थ हुआज निशाद को 1,081 3,15, 718 निशाद को 616 निशाद को 616 प्राफ्थ हुआ है नोटा 3,839 नोटी आय प्राफ्च हरे यह ठार्गा अरं एक अर्ड़ पार cardiac issue 44 अर्ड़ घ। यह जे कि ढूआ यह ज्साहणते है जो यह जा कि अर्ड़ जादे देखे कुछ आर्ड़ एक एक जार्ड एक आर्ड़ जार्ड़ लगण मर्चावटी किंती श्वाफ पर्शा है नान वे प्रटु कर रहा है जब युद्धी नाम के मर्व राथ्भूए जिस स्वे श्वाफ पर्टी के पर्टी पर्टाशी श्रीपरीद कुमार श्याप को कुल 4.27 अधाल मदबाद हो एक श्री सब्सकेर शुर्वाक ताक को विजी खोशिट करा जाएगा तो इस्वामा की प्रत्याश्टी तुमर्क फार्त दिल्ता पार्टी के रहे उन्हें कुल 4.27 अधाल शुजा 212 मदबाद हो एक पूंधा पिछवागा निलेओं आगा जिए वाकता है तेमागा भाई ते माखा भाई ते मागा भाई ते दुटमाई ते जिएका जाहिक अच्छी जैंक आपने आपनाख दूर्वाद करोगर्षा जोलिएर पुटवाई पीछो जाहिए का दजय का पराइका। अचनल के विजया में भी जह किन रहां कर दो किले है तुट एडिज़, पैकरणालो के ऩो अचिछाना भी जह से लाएं बाएं यह मत्तों रहा है और पर से विश्वा सूट गया और अपना विश्वा जो उनका जो निड्ना था जनता का उन्होंने अपने निड्ना सुना दिया अमानी मुख मंदरी जी को अपने पप से शिफा देना चाहिए कर अणिजना उन आगान क्या मैं व्लाइभ मैं भैं समस्कित आग जहे हुआ भैं सबस्क्राइबınız भाजपा की हार पर मुख्यमंत्री योगी आधितनात ने कहा है कि वो विज़ाई प्रत्यासियों को बदाई देते हैं और अपनी पार्टी की हार की समीच्छा भी करेंगे। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि हार का मुख्य कारण भाजपा की अती, आत्म विश्वास और विरोधियों का बेमेल गठ जोड था। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। हम चाहे कितने भी बड़े हो जाएं। कुछ तौफे हम कभी नहीं भूलते। जैसे घर आई नन ही खुशी के लिए दादा दादी का दुलार। दिवाली पर मिठाई के डब्बे में छुपा मम्मी के लिए पापा का प्यार। वो दिल से पूछा गया एक सवाल और उसके जवाब की तयारी में शुब आरंब का आशिरवाद। एश्प्रा चियत्तर सालों से परंपरा विश्वास की। ब्रिक के बाद आपका फिर से इस बुलिटेन में स्वागत है चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। लगभक तीन दशक से गोरकपूर के लोगसभा सीट पर काबिज भारती जनता पार्टी से अब ये सीट चली गई है। इस लोगसभा उपचुनाओं में सपा ने भाजपा को शिकस्त दी है। लंबे समयबाद समाजवादी पार्टी ने गोरकपूर के जनता के विश्वास को जीत कर भाजपा के इस सीट पर कबजा किया है। आईए एक बार वर्स 2014 में हुए लोगसभा चुनाओं पर नज़र डाल लेते हैं। इस तरह आई एन सी से अस्ट भुजा प्रसाथ रिपाठी को कुल 45,719 वोट मिले थे। वहीं आम आद्मी पार्टी के प्रत्यासी राधे मोहन मिश्रा को कुल मिलाकर 11,873 वोट मिले थे। इस तरह 8,113 लोगों ने नोटा का प्रियोग 2014 के चुनाओं में किया था। गोरखपूर लोगसभा उप्चुनाओं में सपा अपने अप्रत्यासित रूप से हुई एतिहासिक जीत से जस्न के महौल में नजर आ रही है। सपा कारकरताओं में इस जीत को लेकर नई आक्सीजन का संचार हुआ है। इस आक्सीजन को उर्जा की रूप में बदलते हुए सपाईयों ने शहर में जम कर जस्न मनाया। शपा के उस्ताही महिला और पुरुस कारकरताओं ने अपने प्रत्यासी प्रवीर निशात की जीत को पूरे जोसो खरोस के साथ स्वागत किया। इसी बीच सपाईयों ने अपनी खुशी का इजहार करते हुए एक दूसरे को अभीर गुलाल लगा कर किया। गोरप नियू से बात करते हुए जीत की खुशी से सराबोर सपा कारकरती ने कहा कि ये सपा की नीतियों की जीत है। प्रवीर निशाद को युवाओं का समर्थन मिला है और ये भाजपा के लिए सबक लेने वाला पाठ भी है। गोरपूर संसदे सीट पर समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी प्रवीर निशाद के विजई होने के बाद जिलादिकारी व जिला निर्वाचन अधिकारी राजी रौतेला ने विजई प्रत्यासी को जीत का प्रमाड़ पत्र दिया और पुलिस प्रशासन के साथ उनको उनके घर तक पहुचाने के लिए सिटी मजिस्टेट को निर्देशित भी किया इसके बाद गोरपूर के नौ निर्वाचित सांसद प्रवीर निशाद को सुरक्षा विवस्था के साथ उनके घर के लिए रवाना किया गया मज्त अधि किंती शवाजका कि पस्टा स्वा अधिया डिया तादी लगार अधिया गे धिनां के मरत गोरे राधबूर किल राफुलिथ जिस्टेट के लिए पाटी में प्रश्रासि शवरी परवीद कुमार इसका को गुल चार आटार गार शपा मिजार कुल पांस को पेर शिरीज भबीर दुमान इशाथ को जोजी घोशित कहा रहा है जो इस्वर नमदते प्रत्याश्टी समत अत्र पार्टी के रहे हुने को चाहना इस्वाटे सजा शेसेट कमात प्रत्याथ को आठेड़ जो आठाबाई तर्जे पेस किना साइड में कमें अधि आजी आजी ऐगा है पीछे जहाने है यह कहां सहपड़ा है वाई बोगरे है भाई घरके हमाइच पाक प्रका है पय किलाओ प्लाओज। बाइं आधा हिस्ट नाम से बाखें खटे हैं तोटे हैं अधिकल अयया हम यह कोई बातो यह दो खुरें क्ड़ियो है कुछिस धानें कर राहिए अराम स opinions के जाड़े अधा मत और अभाग के गल्त कर विद्धिर ऐ रण से पांक कि नहीं है परवीन होग मास नहीं के है हर्वकेस भाए झाज ठार आर्ली दो भाब कि Col Lit करिस दो थे जब जब इस चुनावी मतगर्णा के दौरान सपाईयों द्वारा ये बार बार कहा जा रहा था कि उन्हें मतगर्णा अस्थल के पास नहीं जाने दिया जा रहा है इस पर सपाईयों के विरोध को देखते हुए जिला प्रसासन तुर्दरनत हरकत में आया और जिला दिकारी राजी रहतेला ने सपाईयों को लिखित रूप से मतगर्णा अस्थल पर जाने की आन स्पॉर्ट प्रसासनिक स्विक्रिती प्रदान कर उनके आकरोष को ततकाल प्रभाव से शांत किया आपको पताते चलें कि सपाईयों का यह जिला प्रसासन पर आरोप था कि प्रसासन द्वारा सोची समझी रणीती के तहत उन्हें अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है जिसका ततकाल निवारण जिलादिकारी ने उन्हें स्विक्रिती देकर अपने लिखित अनुमती प्रदान कर मामले का पटाक छेप कर दिया ंप मोँ कर दोड़िंप में मामले के घखित को देकार स कंछान की त owego podem का वर गिरा तक पोवे ले तक दोनी bench seem to理 जब वकनानान पीछाली की ऐगाते हैं किसका है? चलिए जली जली नज़र डाल लेते हैं आज के प्रमुक हेडलाइन्स पर गोरकपुर में टूटा 29 सालों का रिकार्ड बुवा भतीजे के गठ जोड से जीती सपा प्रवेन शाद भाजपा के उपेल शुक्रा को 21,961 वोटों से दी शिकस लोगसभा उप्चुनाओं में कुल दस उम्मिद्वारों ने लगाया था दम कुल मिला कर 9,33,792 मत परे थे भाजपा की हार पर सीयम योगी आदित नाथ ने कहा कि भाजपा के अती आत्म विश्वास और विरोधियों की बेमेल गठ जोड से हुई है हार भाजपा ने खोई लगभग तीन दशक पुरानी सीट सपाईयों का चहरा खिला जीत की खुशी में जूमे सपाई भी एक दूसरे को जीत की बढ़ाई कड़ी सुरक्षा वेवस्था के साथ वीज़ी प्रत्यासी को जिला प्रसासन ने नौ निर्वाचित सांसत को घर के लिए किया रवाना और डीम ने सपाईयों के आपरोश का किया समन आन स्पॉर्ट लिखे से स्विक्रिती देकर सपाईयों को मतगरना सतक जाने की दी अनुमती इस बुलिटन में बस इतना ही तो कल तक के लिए दीजे हमें इजाजत और देखते रहे गुरक्षा न्यूस न्यूस बिफोर हेडलाइन नमस्कार